दोस्तों, अगर आपने gulli bulli और ज़ॉम्बीज़ के आगे के पार्ट्स नहीं देखे तो सबसे पहले आप उसे देख ले, नहीं तो ये स्टोरी आपको पूरी तरह से समझ में नहीं आएगी। अब तक हमने देखा ज़ॉम्बीज़ और ग्रैंडपा देखते हैं कि थैनोस ने granny और ज़ॉम्बीज़ के दोनों साथियों को किडनैप कर लिया है। ग्रैंडपा gulli bulli और बाबा को छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। ग्रैंडपा बाबा को उठाकर शॉन और रॉड के पास रख देते हैं। शॉन भी ज़ॉम्बीज़ के दोनों साथियों को छोड़ देता है। तीनों ज़ॉम्बीज़ मिलकर gulli और बुल्ली को ठीक कर देते हैं। ये देखकर शॉन granny को भी छोड़ देता है। granny और ग्रैंडपा जा रहे थे, तभी अंकल ग्रैंडपा को पीछे से एक लात मार देते हैं। ग्रैंडपा को बहुत गुस्सा आ जाता है और ग्रैंडपा ज़ॉम्बीज़ से कहते हैं कि इन सभी लोगों को मार डालो। अब आगे देख लेते हैं। ये बात सुनकर रॉड बाबा को उठाकर भागने लगता है। ग्रैंडपा एक ज़ॉम्बीज़ को उनका पीछा करने का इशारा करता है। ज़ॉम्बीज़ भी रॉड और बाबा के पीछे दौड़ने लगता है। यहाँ पर सभी लोग ग्रैंडपा का गुस्सा देखकर बहुत ही डर गए थे। तभी शॉन को एक आइडिया आता है। शॉन सभी लोगों का ध्यान भटकाने के लिए जोर जोर से चिल्लाने लगता है। शॉन ने इशारा करके कहा कि वो देखो बाबा आ गए हैं, अब तुम लोगों की खैर नहीं। ये सुनते ही granny, ग्रैंडपा और ज़ॉम्बीज़ पीछे मुड़कर देखने लगे और यहाँ पर शॉन सभी लोगों को भागने का इशारा कर देता है। सभी लोग granny, ग्रैंडपा और ज़ॉम्बीज़ को धक्का मारकर जंगल की ओर भागने लगते हैं। ये देखकर ग्रैंडपा का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और ग्रैंडपा भी उनके पीछे पीछे जंगल की ओर भागने लगते हैं। granny और ज़ॉम्बीज़ भी ग्रैंडपा के पीछे पीछे दौड़ने लगते हैं और यहाँ पर रॉड दौड़ते दौड़ते बहुत ही ज़्यादा थक गया था। रॉड नीचे गिर जाता है। ये देखकर ज़ॉम्बीज़ जल्दी से रॉड के पास आ जाता है। रॉड ज़ॉम्बीज़ को देखकर बहुत ही डर जाता है और रॉड पीछे हटने लगता है। ज़ॉम्बीज़ रॉड पे हमला करने के लिए जाता है, पर ज़ॉम्बीज़ जैसे ही रॉड पर छलांग लगाता है, ज़ॉम्बीज़ को कोई जोरदार लात मार देता है और ज़ॉम्बीज़ बहुत ही दूर जाकर गिरता है। ज़ॉम्बीज़ ने देखा वो और कोई नहीं बल्कि बाबा थे। बाबा को होश आ गया था। बाबा को सामने देखकर ज़ॉम्बीज़ बहुत ही डर जाता है और ज़ॉम्बीज़ बाबा के सामने गिड़गिड़ाने लगता है। बाबा ने ज़ॉम्बीज़ से कहा, तू मेरा एक काम करेगा तो मैं तुझे छोड़ दूंगा, नहीं तो तू वापस अपने घर पे कभी नहीं जा सकेगा। ज़ॉम्बीज़ ने बाबा से कहा कि मैं आपके सारे काम करूँगा, पर मुझे जिंदा छोड़ दो। बाबा ने कहा, ठीक है, तुम अपने साथियों को कॉल लगाओ और उनसे कहो कि बाबा को मैंने पकड़ लिया है और वो लोग अभी कहाँ पर है उसका पता लगाओ। ज़ॉम्बीज़ अपने साथी को कॉल लगाता है और कहता है कि बाबा को मैंने पकड़ लिया है, बोलो बाबा को कहाँ पर लाना है। ज़ॉम्बीज़ के साथी ने ज़ॉम्बीज़ से कहा, हम लोग शॉन और सभी लोगों को मारने के लिए पहाड़ी के पीछे वाली जंगल में आए हुए हैं। तुम एक काम करो, बाबा और रॉड को भी यहाँ पर ले आओ। ये सुनते ही बाबा ने ज़ॉम्बीज़ का कॉल काट दिया और बाबा अपनी शक्तियों से बाइक ले आते हैं और बाबा और रॉड बाइक पर बैठकर निकल जाते हैं।
यहाँ पर gulli bulli, शॉन, थैनोस और अंकल को granny, ग्रैंडपा और ज़ॉम्बीज ने चारों तरफ से घेर लिया था। सभी लोग gulli bulli और बाकी लोगों पर हमला करने जाते हैं, पर तभी अचानक सभी लोगों को झटका लगता है और सभी लोग दूर जाकर गिरते हैं। सभी लोगों ने देखा कि gulli bulli, शॉन, थैनोस और अंकल के आसपास किसी ने सुरक्षा कवच बना दिया था। ग्रैंडपा खड़े होकर चिल्लाते हैं कि ये सब किसने किया, दम है तो सामने आओ, कायरों की तरह पीछे से वार मत करो। तभी अचानक granny जलकर नीचे गिर जाती है। ये देखकर ग्रैंडपा बहुत गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं, मुझे मेरी जली हुई granny की कसम, मैं granny के हत्यारों को नहीं छोड़ूंगा। तभी बाबा बाइक लेकर उन लोगों के सामने आ जाते हैं। ग्रैंडपा दोनों ज़ॉम्बीज़ों को बाबा पर हमला करने का इशारा करता है। दोनों ज़ॉम्बीज़ बाबा की तरफ दौड़ते दौड़ते आ रहे थे। बाबा भी बाइक लेकर उन लोगों के सामने जाते हैं। बाबा चालू बाइक पर से छलांग लगाकर दोनों ज़ॉम्बीज़ों को मारते हैं। दोनों ज़ॉम्बीज़ बेहोश हो जाते हैं। ग्रैंडपा ने बाबा से कहा कि दम है तो मेरा मुकाबला करो, सिर्फ तुम और मैं, दूसरा बीच में कोई भी नहीं आना चाहिए। बाबा को ग्रैंडपा की बात सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है और बाबा का एक्सट्रीम मोड ऑन हो जाता है। बाबा बाइक पर से उतरकर ग्रैंडपा के पास आते हैं। बाबा और ग्रैंडपा के बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। बाबा ग्रैंडपा की बहुत बुरी तरह पिटाई करते हैं। बाबा के हाथ का मार खाकर ग्रैंडपा बहुत ही डर जाता है। ग्रैंडपा वहां से खड़े होकर भागता है और बाबा अपनी शक्तियों से ग्रैंडपा को भी जला देते हैं। आखिर बाबा ने सभी लोगों को हरा ही दिया। सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको स्टोरी पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।